हेलो दोस्तों स्वागते आपका मेडिसीन रियूज टिप्स यूटूब चैनल पर आज हम शुड़ों में एमफोसीन क्रीम के बारे में पूरी जान कर लेने वाले कर दोस्तों यह क्रीम आपको डॉक्टर के प्रिक्रिप्शन पर मिलने वाली क्रीम है बात करते हैं इसमय मोझूद कंटेन के बारे में एमफोसीन क्रीम में Amorphin IP 0.25% यह गंटेंज समयुष्ट है बात करते हैं इस क्रीम की यूजर्स के बारे में डॉक्टर से किंकिन समस्था हम इस्तमाल करते हैं इस क्रीम का मुक्कतो उपोयक फंगल इंफेक्शन होने की समस्था दूर करने के लिए यूज करते हैं इसे नाखुन में होन इसे दाद, जांग पर खुजली आने की समस्था दूर करने के लिए भी यूज किया जाता है इस क्रीम का अन्य उज जानने के लिए आप अपनी डॉक्टर या फार्मसिस से संपर्क कर सकते हैं बात करते हैं इस क्रीम को इस्तमाल करने के तरीके के बारे में आप अपनी समस या अपनी डॉक्टर या फार्मसिस को बताकर इस क्रीम का इस्तमाल करने का तरीका उनसे पूछ ले इसे यूज करने के लिए सबसे पहले इंफेक्शिन वाली जगा को अच्छी तरह से साफ कर ले और इसे इंफेक्शिन वाली जगा पर थोड़ी सी मात्रा में लगा कर रख आप इसे अपनी डॉक्टर की सला से दिन में एक से दो बार या फिर रात को सोते समय भी यूज कर सकते साइड इफेक्ट इस क्रीम के इस्तमाल से होने वाले दूश परना यदि आपको इस क्रीम में मौजूद कंटेंस या अलर्जी है तो आपको बतागे कुछ साइड इफ क्रीम मेडिसीन इस्तमाल कर रहे हो तो उसकी सुचना अपने डॉक्टर को आवश्य दे अगर आपको स्कीन से चुट कोई अन्य प्राब्लम है तो उसकी सुचना भी आपने डॉक्टर को आवश्य दे गर बहुती में लाएं ये क्रीम उसकरने से पहले अपने डॉक्टर की थांक यू वर वाचिए इस वीडियो